Measuring the effectiveness of advertising. Suppose कि कोई पर्सन है और उसको जो है फीवर हो गया है, तो अब वो क्या करेगा, वो डॉक्टर के पास जाएगा और मेडिसिन लेगा। अब ये चीज़ जानने के लिए कि क्या वो मेडिसिन इफेक्ट है, इफेक्टिव है कि नहीं है, क्या उस मेडिसिन को खाने के बाद उस पर्सन का फीवर उतर गया कि नहीं उतरा, सही हुआ कि नहीं सही हुआ, इस चीज़ को जानने के लिए क्या किया जाता है, टेस्ट किया जाता है। या तो दोबारा से थर्मामीटर लेके उसके फीवर को नापा जाएगा या फिर उस पर्सन से ही पूछा जाएगा कि अब आपको कैसा लग रहा है, क्लियर, तो पूछा जाएगा। यानी कि उस दवाई की Effectiveness को चेक किया जाता है टेस्ट करके, चाहे वो थर्मामीटर का यूज़ करके या फिर चाहे उस कस्टमर से फीडबैक लेके, उस पेशेंट से फीडबैक लेके, क्लियर। तो इसी तरीके से जो कंपनीज होती हैं, ऑर्गेनाइजेशन होती हैं, वो एडवर्टीजमेंट शो करती हैं, एडवर्टीजमेंट दिखाती हैं न्यूज़पेपर में, मैगजीन्स में, रेडियो पे, टेलीविजन पे, ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट्स आते हैं इंटरनेट पे, ठीक है। तो इस एडवर्टीजमेंट को दिखाने का क्या कुछ इफेक्ट हो रहा है, यानी कि एडवर्टीजमेंट कितना इफेक्टिव है, क्या एडवर्टीजमेंट जो कम्युनिकेट करना चाहता था कस्टमर को वो कम्युनिकेट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्या एडवर्टीजमेंट कस्टमर को याद रहता है, क्या एडवर्टीजमेंट देखने के बाद कंपनी की सेल्स इंक्रीज हुई है, ये सब जानने के लिए हमें Effectiveness of Advertisement को मेजर करना होता है। To to know how the advertisement is performing, is it reaching the target, यानी कि जिस टारगेट के लिए हमने एडवर्टीजमेंट दिखाया था क्या उन टारगेट तक हमारा एडवर्टीजमेंट पहुंच रहा है। Is the goal of advertising achieved, यानी कि जिस पर्पज से हमने Advertising दिखाया फिर बनाया क्या वो गोल अचीव हुआ। रीचिंग the right audience, क्या सही ऑडियंस तक हमारा एडवर्टीजमेंट पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा है। Is the ad memorable, जो एड हम दिखा रहे हैं क्या वो लोगों को याद भी रहता है कि खाली देखते हैं और भूल जाते हैं। Is it moving consumers to take the desired action, अब बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन होती हैं वो एडवर्टीजमेंट इसलिए दिखाती हैं जिससे कि उनका सेल्स इंक्रीज हो, तो क्या एड देखने के बाद सेल्स इंक्रीज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, यानी कि जो डिजायर्ड एक्शन था वो अचीव हो रहा है कि नहीं हो रहा है। इन सब चीज़ों को जानने के लिए हम क्या करते हैं, Effectiveness of Advertisement को मेजर करते हैं। Effectiveness of advertisement is measured to determine if the objective is achieved और नॉट, यानी कि जो एडवर्टीजमेंट दिखाने का ऑब्जेक्टिव था, जो पर्पस था एडवर्टीजमेंट का, क्या वो अचीव हुआ है या नहीं हुआ है, इस चीज़ को मेजर करने के लिए ही, इस चीज़ को जानने के लिए हम क्या करते हैं, Effectiveness of Advertisement को मेजर करते हैं। तो according to Philip Kotler and Armstrong, यहाँ पर इन्होंने दो मेथड दिए हैं जिसके जरिए आप जो है Effectiveness of Advertisement को मेजर कर सकते हैं। There are two most popular areas which need to be measured for knowing the effectiveness of advertisement, यानी कि अगर आप इन दो चीज़ों को मेजर कर लेंगे तो आप एडवर्टीजमेंट के Effectiveness को आसानी से अंदाज़ा लगा लेंगे या फिर मेजर कर लेंगे कि इफेक्टिव था कि नहीं था एडवर्टीजमेंट। वैसे कोई भी परफेक्ट यहाँ पर कोई टूल्स या टेक्निक नहीं है जिसके जरिए आप Effectiveness को मेजर कर सकें, लेकिन इन दो टेक्निक के जरिए आप, आप जो है कुछ हद तक आप जो है आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि आपका एडवर्टीजमेंट इफेक्टिव था या नहीं था। वो कौन कौन से हैं, तो वो दो टेक्निक क्या हैं, communication effect and sales effect. अगर ये दो इफेक्ट आप मेजर कर लेते हैं तो आप जो है Effectiveness of Advertisement को मेजर कर पाएंगे। तो कम्युनिकेशन इफेक्ट में तीन टाइप के रिसर्च किए जाते हैं, direct rating method, portfolio test और लेबोरेटरी टेस्ट। देखिए डायरेक्ट रेटिंग मेथड सिंपल सा है कि customers are directly asked to rate the advertisement and then these rating are calculated. तो यहाँ पर क्या होता है कि जो कस्टमर जिसके लिए हमने एडवर्टीजमेंट बताया था उन कस्टमर के पास हम जाते हैं और उनसे सीधे जो है हम उनके पूछते हैं कि वो रेट करें एडवर्टीजमेंट को कि इफेक्टिव था कि नहीं था, उनको याद हो गया कि नहीं याद हो गया, क्या उसके बाद वो खरीदने गए कि नहीं गए। तो डिफरेंट जो क्वेश्चनर रेडी करके जो है उनसे पूछा जाता है और उसके बेसिस पे फिर जो है यहाँ पर इफेक्टिवनेस को चेक किया जाता है। पोर्टफोलियो टेस्ट, पोर्टफोलियो टेस्ट में क्या होता है कि the customer see the advertisement and listen carefully to the ads and all the content of ads and then they are asked to recall the ad and the content. यानी कि यहाँ पर क्या होता है कि कस्टमर को एडवर्टीजमेंट दिखा दिया जाता है, उसको सुना दिया जाता है, उसके बाद कस्टमर से पूछा जाता है, चेक किया जाता है कि उसको कितनी चीज़ें एडवर्टीजमेंट की याद हैं, ठीक है, क्या वो रिकॉल कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है। तो इसको हम कहते हैं पोर्टफोलियो टेस्ट। वहीं पे तीसरा है लेबोरेटरी टेस्ट, जैसा कि, अ, साइंस में होता है या फिर मेडिकल में होता है। लेबोरेटरी टेस्ट में क्या होता है कि कुछ टूल्स होते हैं जिसका कस्टमर के ऊपर यूज़ किया जाता है उनके हार्ट रेट को, उनके ब्लड प्रेशर को मेजर करने के लिए जब वो एडवर्टीजमेंट को देखते हैं। यानी कि यहाँ पर साइकोलॉजिकल रिएक्शन जो है वो चेक किया जाता है कि कस्टमर एड को देखने के बाद उसके हार्ट बीट में, उसके ब्लड प्रेशर में क्या चेंजेस आ रहे हैं। तो ये लेबोरेटरी टेस्ट होता है। तो यानी कि अगर एडवर्टीजमेंट कुछ चेंज ला रहा है तो हार्ट हार्ट रेट है, ब्लड प्रेशर है, वो सब चेंज होगा, कहीं ना कहीं इंक्रीज या डिक्रीज होगा। लेकिन एडवर्टीजमेंट कोई इफेक्टिव ही नहीं है, इफेक्टिव नहीं हो रहा कस्टमर के ऊपर, यानी कि सारी चीज़ें क्या होंगी, नॉर्मल रेट से चल रही होंगी। तो ये कहते हैं कम्युनिकेशन इफेक्ट। क्लियर। वहीं पे दूसरा क्या है, सेल्स इफेक्ट रिसर्च होता है। सेल्स इफेक्ट में क्या होता है, ये सिंपल सा है कि क्या कंपनी की सेल्स में इंक्रीमेंट हुआ है या फिर नहीं हुआ है, यानी कि एडवर्टीजमेंट दिखाने के बाद से, अ, इस कंपनी की सेल बढ़ी या फिर उतनी ही रही जितनी की थी या फिर उससे कम हो गई। तो इसके बेसिस पे भी जो है आप एडवर्टीजमेंट के इफेक्टिवनेस को मेजर कर सकते हैं। क्लियर। कंपनी की सेल इंक्रीज हुई यानी कि एडवर्टीजमेंट का इफेक्ट हो रहा है। तो वैसे हालांकि ये जो सेल्स इफेक्ट रिसर्च है ये बहुत ही कम इसको यूज़ किया जाता है। क्यों? क्योंकि जो कंपनी का सेल इंक्रीज होता है उसके पीछे बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, जैसे प्रोडक्ट की अवेलेबिलिटी भी डिपेंड करती है, प्राइस ऑफ प्रोडक्ट क्या है उस पर भी डिपेंड करता है sales, content of the product क्या है, और समटाइम कॉम्पिटिटर आपके कैसे हैं, कौन है, इस पर भी जो है आपकी सेल्स डिपेंड करती है। कॉम्पिटिटर ज़्यादा अच्छा है आपकी सेल डाउन हो जाएगी, चाहे आप जितना भी अच्छा एडवर्टीजमेंट दिखाएं। तो कहीं ना कहीं जो सेल्स इफेक्ट है ये जो है अच्छा टेक्निक नहीं माना जाता है एडवर्टीजमेंट का। So this method is a little difficult than the communication. तो कम्युनिकेशन इफेक्ट जो है उसको आप मेजर करके एडवर्टीजमेंट इफेक्टिवनेस को आप सही तरीके से मेजर कर पाएंगे, लेकिन सेल्स इफेक्ट जो है एक अच्छा टेक्निक नहीं माना जाता है।
अब ये जो टेस्ट होते हैं ये चेक करने के लिए कि एडवर्टीज़मेंट इफेक्टिव था या नहीं था, ये जो है आप दो टाइम पे जो है चेक कर सकते हैं। एक तो जब आप एडवर्टीज़मेंट बना रहे हो और दूसरा जब आपका एडवर्टीज़मेंट दिखा चुके हैं उसके बाद।
Pre test and post test. Pre test यानी कि एडवर्टीजमेंट को दिखाने से पहले, यानी एडवर्टीजमेंट बनाते वक्त, और पोस्ट टेस्ट यानी कि जब एडवर्टीजमेंट को आप दिखा लेते हो, चला लेते हो, एडवर्टीजमेंट कैंपेन को पूरा हो जाता है, उसके बाद क्या इफेक्टिवनेस रहा उसको आप कहते हैं पोस्ट टेस्ट। तो प्री टेस्ट में क्या हो जाएगा, from the stage of ideation to the stage of company copy and message development, यहाँ पे स्पेस नहीं है कॉपी एंड में, तो कॉपी एंड मैसेज डेवलपमेंट। तो from the stage of ideation यानी कि आइडिया जनरेशन से लेके कॉपी और मैसेज को डेवलप करने तक जो आप टेस्टिंग करते हो उसको कहते हैं pre test. Focus group discussion, in depth interviews, consumer jury test,
इंटेंडेड टू बाई टेस्ट, ये सब क्या है, प्री टेस्ट है, यानी कि इंटेंडेड टू बाई टेस्ट यानी कि कस्टमर से आप पहले जाके पूछते हो कि क्या आप इसको खरीदना चाहोगे या नहीं खरीदना चाहोगे। कंज्यूमर ज्यूरी टेस्ट, यहाँ पे कंज्यूमर्स, बहुत सारे कंज्यूमर्स को ले लिया जाता है, उनको एडवर्टीजमेंट दिखाया जाता है, उसके बाद उनसे पूछा जाता है कि क्या इफेक्टिवनेस है या नहीं है। फोकस्ड ग्रुप डिस्कशन, यानी कि आप स्पेशली कुछ ग्रुप सेलेक्ट कर लेते हैं, उनको अपना मैसेज हो या फिर एडवर्टीजमेंट का जो भी मैसेज है कॉपी होता है उसको दिखाते हैं, उससे पूछते हैं कि क्या इफेक्टिव है या नहीं है। इन डेप्थ इंटरव्यू ले सकते हैं आप जो है। तो ये क्या है, प्री टेस्ट, यानी कि एडवर्टीजमेंट को दिखाने से पहले आप जो टेस्ट लेते हैं कि क्या ये इफेक्टिव होगा या नहीं होगा। फिर होता है पोस्ट टेस्ट। पोस्ट टेस्ट में क्या होता है कि आप मैसेज को दिखा देते हो, अब एडवर्टीजमेंट को मीडिया पे डिफरेंट चैनल के थ्रू आपने दिखा दिया, अब उसके बाद आप टेस्ट करते हो after message is shown through media. तो unaided and aided recall test. Recall test यानी कि आपने मैसेज दिखा दिया है न्यू डिफरेंट मीडिया के थ्रू, अब जो आप जो है टेस्ट करते हो तो आप कंज्यूमर के पास गए, आपने उससे पूछा कि क्या आपको ये पता है, तो क्या रिकॉल कर पाता है कि नहीं कर पाता आपके एडवर्टीजमेंट को, that is unaided and aided recall test. Unaided यानी कि यहाँ पे आप क्लू नहीं देते हो, आप उसको बिना कोई क्लू दे ही पूछते हो कि आप वो रिकॉल कर पाता है कि नहीं कर पाता। एडेड में क्या होता है कि आप उसको कोई क्लू देते हो, उसके बाद वो अगर रिकॉल कर लेता है तो एडेड रिकॉल टेस्ट हो गया। अनएडेड में बिना किसी क्लू के रिकॉल करे तो अनएडेड रिकॉल टेस्ट हो गया। रिकॉग्निशन टेस्ट यानी कि क्या वो आपके एडवर्टीजमेंट को रिकॉग्नाइज कर पा रहा है। हिस्टोरिकल सेल्स यानी कि सेल्स के बेसिस पे भी आप डिसाइड करते हो कि पहले कितना सेल्स था और अब एडवर्टीजमेंट दिखाने के बाद आपका सेल्स कितना हुआ, सेल्स बढ़ा है या घटा है, उसके बेसिस पे भी आप जो है Effectiveness को टेस्ट कर सकते हैं एडवर्टाइजमेंट की। तो ये प्री टेस्ट या पोस्ट टेस्ट। प्री टेस्ट यानी कि एडवर्टाइजमेंट दिखाने से पहले आप जो टेस्टिंग करते हो उसकी Effectiveness के लिए, पोस्ट टेस्ट यानी कि एडवर्टाइजमेंट दिखाने के बाद आप जो टेस्ट करते हो कि रिकॉल कर पा रहा है, रिकॉग्नाइज कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, आपका सेल्स बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है, तो इसके बेसिस पे भी आप टेस्ट कर सकते हो कि एडवर्टाइजमेंट कितना इफेक्टिव था, कितना इफेक्टिव नहीं था। अब अगर सपोज करिए कि रिकॉल कर ले रहे हैं, जितने भी आपने कंज्यूमर से टेस्ट किया वो सभी के सभी आपके मैसेज को रिकॉल कर रहे हैं या फिर रिकॉग्नाइज कर रहे हैं या फिर आपकी सेल्स बढ़ गई है, तो आपकी एडवर्टाइजमेंट की Effectiveness क्या थी, अच्छी थी, इफेक्टिव मैसेज था, इफेक्टिव एडवर्टाइजमेंट था। अगर वहीं पर रिकॉल भी नहीं कर पा रहे, रिकॉग्नाइज भी नहीं कर पा रहे कस्टमर, या फिर हिस्टोरिकल सेल्स अगर देखें तो पहले की सेल्स ज़्यादा थी और इस अभी सेल्स कम है या फिर कोई चेंज ही नहीं हुआ, तो इस हिसाब से आपका इफेक्टिव जो एडवर्टाइजमेंट का Effectiveness था वो कम था। तो ये Effectiveness को मेज़र करने का टेक्निक है।